बुद्धी के मापन के सिधान्त के बारे में बता रही हूँ इस क्लास में यह क्लास 12 क्लास के बच्चों के लिए है 12 क्लास के बच्चों के लिए है यह देखिए मनोबेग्यान को द्वारा बुद्धी के कई सिधान्तों का परतिपादन किया गया है बहुत ही तरह से बुद्धी के मापने के लिए बहुत से सिधान्तों का परतिपादन किया गया निर्वान किय इन सिधान्तों में से एक तरह का सिधान्त कारक फैक्टर जिसे मनमीतिय फैक्टर कहा जाता है साइकोमेट्रिक एप्रोच या सनरशनात्म कुपागम स्ट्रक्ट्ट्र एप्रोच भी कहा जाता है इस सिधान्त को हम लोग क्या करते हैं कारक फैक्टर को हम लोग क्या करते हैं स बिभीन तरह के मानसिक छमताओं का योग माना गया है। एक कारकिये सिधान्त। प्रतिपादन अलफ्रेड बीने एक बहुत ही बड़े मनोविज्ञानिक थे और इन्हों ने बहुत दिनों तक रिसर्च किया और रिसर्च करने के बाद 1916 में इन्होंने अपना एक सिधान्त दिया। इसे यूनिफेक्टर सिधान्त हम लोग कहते हैं। बुधी का यह एक सरलतम सिधान्त है और इस सिधान्त की सानशनक अधार बीने की वो अभिरूची थी जिसके माध्यम से वे अधिक तिवर बुधी के बेक्तियों को कम तिवर बुधी के बेक्तियों से भिन करना चाहते थे। जो अधिक तेज बच्चे हैं उनको कम तेज बच्चे से अलग करना चाहते थे। में रिशर्च था युस रिशर्च को पूरा किया अ और उसरी सर्श के अधार पर इन्होंने अपना एक सिधान्त निकाला जिसको हम लोग युझे फैक्तर सिधान्त करते हैं UNIFAC insight करते हैं एक कारकी 6 kसा काते हैैं इस सीधान्त काफी इस पीशरल ठामतलक इजिंजिरी और इस इधान्त के अंतरगत इसका आधार क्या था कि वो तेज बच्चों को तेज बच्चे जो होते हैं बहुत ही तीब्र बुद्धी के जो बेक्ति हैं उनको कम तीब्र बुद्धी के बेक्तियों से भीन करना चाहते थे वो उनको अलग रखना चाहते थे कि किस कारण से इ बुद्धी के छमताओं उन्हों की अनुसार ये बुद्धी एक छमताओं का एक समान सेथ होता है समान सेथ है जिसके माध्यम से बेक्ति अपने वातवरण में कि किसी भी समस्या का समधान वो आसानी से कर सकता था कि बुद्धी जो है एक समान सेथ है जिसके अधार पर हम क्या करते हैं वातवरण में वातवरण उपस्थी जितने भी समस्या है उसका समधान हम आसानी से कर लेते हैं तो इसका कौन किया था अलफ्रेट बीने ने तो हम इस चीज़ को समझ गया कि अलफ्रेट बीने का बुद्धी का जो सिधान्त है वो क्या है समान चमताओं का एक सेथ है तो अब हम देखते हैं कि इस तरह से अब बुद्धी क्या होता है आज का क्लास यहीं तक समाप्त करती हूं अबले क्लास में दुसरे सिधान को बताऊंगी तब तक के लिए धन्यवाद आप सब इस क्लास को पढ़ें तब तक के लिए यह धन्यवाद है